दूसरों की गलतियों से सीखो, अपनी ही गलतियों से सीखने में ये उम्र भी कम पड़ेगी। जी हाँ दोस्तों, चाणक्य ने बहुत ही अच्छी बात कही थी, अगर आप कुछ भी नया सीखना चाहते हैं तो आप लोगों को जो दूसरे लोग गलतियां कर चुके हैं उन गलतियों से सीखना चाहिए, क्योंकि अपनी ही गलतियों से सीखने में हम लोगों को कई बार टाइम बहुत ज़्यादा लग जाता है। तो दोस्तों आज हम लोग quant की स्ट्रैटेजी भी ऐसे ही बनाने वाले हैं। आप लोगों को ध्यान रखना है कि ऐसी कौन सी गलतियां हैं जिसकी वजह से स्टूडेंट्स को कई बार टाइम ज़्यादा लग जाता है, सिलेक्शन नहीं हो पाता है। स्ट्रेटजी आपकी क्या होना चाहिए, आपका एम क्या होना चाहिए, कौन-कौन से मिस्टेक्स है जो बच्चे करते हैं जिनकी वजह से बहुत टाइम लगता है सिलेक्शन में, वो सारी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं हम quant की कंप्लीट स्ट्रेटजी। सबसे पहले बात कर लेते हैं जो स्टूडेंट इस फील्ड में नए हैं, तो Banking और insurance एग्जामिनेशन की अभी तैयारी स्टार्ट कर रहे हैं। आपको बता दें दोस्त, आपका जो पेपर होता है वो दो पार्ट में होता है, एक होता है प्रीलिम्स और एक होता है मेंस। प्रीलिम्स में quant 20 मिनट के टाइम के साथ 35 क्वेश्चंस लेकर आता है, ऑलमोस्ट जितने भी बड़े-बड़े एग्जाम्स होते हैं। अब आपका जो टारगेट होता है कि सिर्फ 20 मिनट में 35 क्वेश्चन। अगर आप एक क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ अर्थमेटिक का और बोलता हूँ कि चलो भाई इसको रीड करके बताओ, ठीक है, एक क्वेश्चन दिया आपने रीड कर लिया। ऐसे ही अगर मैं आपको 35 क्वेश्चन टोटल दे रहा हूँ quant के और केवल आपसे ये बोलता हूँ कि एक काम करो, आप क्वेश्चन सॉल्व मत करो, केवल इन सवालों को रीड करो, पढ़ो। आप लोग बोलेंगे हाँ सी सर पढ़ लिया। टाइम कितना लगेगा सर? 10 मिनट तक का टाइम आपको केवल उन सवालों को पढ़ के समझने में लग जाएगा। मतलब बोल सकते हैं हम लोग कि बचे हुए 10 मिनट में आप लोगों को 35 क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं। ठीक है, तो हम लोगों की क्या स्ट्रेटेजी होना चाहिए, हमारा एम क्या होना चाहिए, कौन सी मिस्टेक्स है जो हो जाती है, जो नहीं होना चाहिए, सारी चीज़ों पर वन बाय वन डिस्कशन। ठीक है, चलिए दोस्तों quant की स्ट्रेटेजी में सबसे पहले हम लोग बात करते हैं मिस्टेक्स की, जो आपको बिल्कुल नहीं करनी है। देखो सबसे बड़ी गलती ये होती है कि हमारे पूरे कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होते हैं। कई बार हम चीज़ों को पढ़ तो लेते हैं, समझ लेते हैं, बट कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होते हैं। कॉन्सेप्ट मतलब हम लोगों ने पढ़ा formula simple interest equal to P R T by hundred, बहुत अच्छी बात है, बट हमको ये भी पता होना चाहिए फॉर्मूला कहाँ से आया। अगर वो फॉर्मूला आपको क्लियर हो जाता है कैसे बना है, तब जाकर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होते हैं। चीज़ों को रटना बिल्कुल नहीं है। लैक ऑफ रिवीजन, बचपन में हम बहुत अच्छे से रिवीजन करते थे तो बचपन की चीज़ें आज भी याद है। आज की डेट में हम लोग रिवीजन नहीं करते। आप लोगों को रिवीजन करना स्टार्ट करना है। And third most important point, guessing. हम लोग सोचते हैं कि यार चलो ऑब्जेक्टिव पेपर है हम लोगों का, 5 ऑप्शन है, इसको टिक कर देते, गेस कर देते, सही चला गया तो सिलेक्शन हो जाएगा। दोस्त ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। अगर आप गेस करते हैं तो उसका बहुत ही बड़ा नुकसान होता है, वो आगे हम लोग देखेंगे। बट कभी भी आप लोगों को क्वेश्चन में गेस करना ही नहीं है।
कभी नहीं करना है, ठीक है। चलिए तो सर हम लोगों का एम क्या होना चाहिए? एम की अगर बात की जाए तो कोई गेस नहीं करना है, कोई भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं होना चाहिए, जीरो नेगेटिव मार्किंग होना चाहिए। अगर आप पेपर दे रहे हैं, भले ही आपने ट्वेंटी में ट्वेंटी मिनट में थर्टी फाइव नहीं थर्टी ही क्वेश्चन किए, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन ही किए, एक भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो ये आपका एम जो है वो सक्सेसफुल हो जाए। अवॉइड गेसिंग, बिल्कुल गेस नहीं करना है। अगर आप गेस नहीं करेंगे तो नेगेटिव मार्किंग होगी नहीं, गेस बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। रीजन मैं भी आपको आगे बताने वाला हूँ। देखो स्ट्रेटेजी क्या होना चाहिए, कभी भी आप एकदम बेसिक से QUANT पढ़ना स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले कैलकुलेशन पे फोकस करेंगे हम। आपका कैलकुलेशन एकदम तेज होना चाहिए। और देखो कैलकुलेशन एक दिन में तेज नहीं होता, दो दिन में नहीं होता, धीरे धीरे आप पढ़ते जाएंगे पढ़ते जाएंगे, प्रैक्टिस करते जाएंगे, कैलकुलेशन ऑटोमेटिक बढ़ जाता है। तो कैलकुलेशन को ऐसा नहीं है आज एक दिन पढ़ लिया, दो दिन पढ़ लिया, ट्रिक पढ़ ली, काम हो गया, बिल्कुल नहीं। Practice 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 practice, calculation की स्पीड ऑटोमेटिक बढ़ती जाती है। सेकेंड बात करते हैं कॉन्सेप्ट्स की, जो मैंने अभी बोला था, आपके कॉन्सेप्ट पूरी तरीके से क्लियर होना चाहिए ए टू जेड। कोई भी पॉइंट अगर आप पढ़ रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि ऐसा क्यों हुआ है, ये क्यों का आंसर आपको मिलना बहुत जरूरी है। जब आपको क्यों का आंसर मिलना स्टार्ट होगा, आपका QUANT में इंटरेस्ट आना स्टार्ट होगा, और जैसे ही आपका इंटरेस्ट आना स्टार्ट होगा आपके लिए चीज़ें आसान हो जाएगी। ए फॉर अप्रोच, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। आपकी स्ट्रेटेजी में अप्रोच बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली है। क्यों? क्योंकि देखो यार, एक सवाल को बनाने के ना कई तरीके होते हैं। अर्थमेटिक में कोई भी सवाल हम देख रहे हैं तो हंड्रेड परसेंट एज्यूम किया, एक्स एज्यूम किया, फ्रैक्शन मेथड लगा दिया, फॉर्मूला मेथड लगा दिया, मल्टीपल मेथड्स होती है। आपको ये डिसाइड करना होता है कि ऐसी कौन सी मेथड है सर जिससे हम लोगों को कम टाइम में आंसर मिल जाए। तो ये होती है अप्रोच। आपको क्वेश्चन को देखकर समझना होगा कि कौन सी मेथड यहाँ पर इंप्लीमेंट करें ताकि हमारा आंसर फास्ट आ जाए। And the last one is tricks. देखिए ट्रिक्स का कितना रोल होता है हमारे एग्जामिनेशन में। ट्रिक्स की अगर बात की जाए, आउट ऑफ 35 क्वेश्चन आप लोगों की जो ट्रिक होते हैं वो तीन से चार क्वेश्चन में लगती है, बाकी जो थर्टी, थर्टी वन क्वेश्चन होते हैं उसमें कॉन्सेप्ट ही काम आता है। तो क्या सर हम ट्रिक्स को छोड़ दें? नहीं, बिल्कुल नहीं, क्योंकि ये तीन से चार सवाल अगर आप ट्रिक से बना लेते हैं तो आपकी एग्जामिनेशन में दो से तीन मिनट का टाइम बच जाता है, और यही दो से तीन मिनट आपका सिलेक्शन डिसाइड करते हैं। तो ये ट्रिक्स भी आपको पता होना चाहिए, बट इसका मतलब ये नहीं कि सारे ही सवाल ट्रिक से बन जाए। जब हम लोग क्लासेस कर रहे होते हैं तो हमेशा बच्चे कमेंट करते हैं सर इस सवाल को करने का सबसे छोटा ट्रिक क्या होगा। देखो दोस्त, ऐसा जरूरी नहीं है कि सारे सवाल ट्रिक से बन जाए, बट यस कुछ सवाल होते हैं जो ट्रिक से बन जाते हैं, जिससे हम लोग अपना टाइम बचाते हैं और उस टाइम का यूटिलाइज करते हैं हम लोग हमारी एग्जामिनेशन। तो आपको ट्रिक्स भी पता होना चाहिए। इसका नाम है सी कैट। जो स्ट्रेटेजी होना चाहिए QUANT की वो क्या है? C cat. C for calculation, C for concept, approach, tricks. ये चारों चीजें आपकी एकदम स्ट्रांग हो जानी चाहिए, ठीक है। चलिए।
आगे बात कर लेते हैं। आप लोगों को मैं बोल रहा था गेस नहीं करना है, क्यों नहीं करना है समझो यहाँ पर बात। Loss if one question wrong, अगर आपका एग्जाम में एक भी सवाल गलत होता है तो नुकसान कितना होता है, समझो ध्यान। ठीक है, सबसे पहले आपका एक नंबर जो आ सकता था अगर आप क्वेश्चन करेक्ट करते हैं, चला गया है, एक नंबर जा चुका है। साथ में आप लोगों का नेगेटिव मार्किंग भी आ गया है, minus zero point two five negative marking होगा। सुना बात को ध्यान से। एंड तीसरा, अगर आप उस सवाल को सोचकर बनाने में टाइम लेते हैं तो आपके टाइम का भी नुकसान हो जाता है। तो तीन नुकसान आपके सामने दिख रहे हैं। एंड फोर्थ नुकसान, चौथा नुकसान ये होता है कि आप जब बैंक एग्जामिनेशन दे रहे होते हैं, अगर आपने 20 क्वेश्चंस किए हैं और सारे के सारे क्वेश्चन करेक्ट हो जाते हैं तो आपको एक्यूरेसी के एक्स्ट्रा मार्क्स मिल जाते हैं, एक से दो नंबर आपको एक्यूरेसी के मिल जाते हैं। बट अगर आप सवाल गलत कर देते तो वो नंबर भी आपको नहीं मिलता। आप समझ पा रहे होंगे कितना बड़ा नुकसान होता है अगर आप एक भी सवाल गलत करते हैं एग्जामिनेशन। बिल्कुल भी तुक्का नहीं करना है। एक सवाल के गलत कर देने से, एक सवाल को तुक्का बना देने से आप लोगों के एग्जामिनेशन में दो से तीन नंबर तक का नुकसान हो सकता है। एंड वन मोर थिंग, दो से तीन नंबर के बीच में लाखों बच्चे आ जाते हैं जो आपसे आगे निकल जाते हैं। तो ये बात को आपको एकदम ध्यान रखना है। कभी भी हम तुक्केबाजी नहीं करेंगे, प्रॉक्सी नहीं लगाएंगे, जो क्वेश्चन एकदम करेक्ट बनता है उसी को बनाएंगे और गलती से भी कोई गलती नहीं करेंगे। दोस्तों यहाँ पर हम लोग बात करते हैं कि सर अगर हम लोग ये सारी बातों का ध्यान रखते हैं, अब पढ़ना स्टार्ट करते हैं तो कहाँ से स्टार्ट करें। तो सबसे पहले आप लोग है ना किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी शुरू करते हैं तो प्रीवियस ईयर पेपर देखेंगे उसका कि लास्ट ईयर पेपर कैसा आया था, उसके पहले पेपर कैसा पूछा गया था। आपको एक आइडिया लगेगा कि पेपर का लेवल क्या होता है, सवाल का स्टैंडर्ड क्या होता है, किस तरीके के सवाल पूछे जाते हैं, आइडिया मिल गया। उसके बाद आप लोग पढ़ना स्टार्ट करेंगे। अब जब आप तैयारी स्टार्ट करते हैं तो जो quant होता है ना उसको दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। एक पार्ट होता है स्कोरिंग पार्ट और एक होता है थोड़ा सा कैलकुलेटिव पार्ट, जिसको मॉडरेट लेवल हम लोग बोलते हैं। स्कोरिंग पार्ट में आपके तीन चैप्टर्स होते हैं, number series, quadratic equation and simplification. ये वो चैप्टर्स है जिसको आप चार से पांच दिन में कंप्लीट कर देंगे और आप अपना स्कोर एक लेवल तक पहुंचा सकते हैं। बट दोस्तों यहाँ पर ध्यान रखेंगे, आप जब इन चैप्टर्स को कंप्लीट कर देते हैं उसके बाद रेगुलर प्रैक्टिस में फाइव क्वेश्चंस ईच टॉपिक लेकर चलेंगे। मतलब अगर आपने क्वाड्रेटिक इक्वेशन कंप्लीट कर दिया, सिंप्लीफिकेशन कंप्लीट कर दिया, नंबर सीरीज कंप्लीट कर दिया, ये तीनों टॉपिक्स को कंप्लीट कर दिया, तो अब आप लोगों का एक टास्क डेली का बन जाएगा कि डेली तीनों टॉपिक के पांच क्वेश्चन का प्रैक्टिस करते रहना है। आप जैसे ही डेली प्रैक्टिस करते रहेंगे तो एग्जामिनेशन तक आप लोग इतने सारे सवालों की प्रैक्टिस कर चुके होंगे, आपको बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा और बहुत ही कम टाइम में ज़्यादा क्वेश्चन आपके बन जाएंगे। ठीक है, तो स्कोरिंग टॉपिक्स जो होते हैं ना दोस्त, इसमें आपको मैक्सिमम नंबर लेकर आना है मिनिमम टाइम में। मतलब बोल सकते हैं कि अगर कोई स्टूडेंट बहुत अच्छे से मेहनत करता है, इसी स्ट्रेटेजी को फॉलो करता है, तो डेफिनेटली वो पाँच मिनट में पंद्रह क्वेश्चन बना सकता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन, नंबर सीरीज और सिंप्लीफिकेशन के। अब अगर आपने पाँच मिनट में पंद्रह क्वेश्चन बना दिए, अब आपके पास टाइम बचता है पंद्रह मिनट बीस क्वेश्चन, मतलब ऑलमोस्ट एक क्वेश्चन के लिए अब एक मिनट तक का टाइम आपके पास होता है। अब इसके बाद बात कर लेते हैं सर, अर्थमेटिक में बहुत डर लगता है, बहुत से स्टूडेंट पढ़ना स्टार्ट तो कर देते हैं बट अर्थमेटिक से डर जाते हैं, पढ़ना छोड़ देते हैं। तो दोस्त आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले ना इन चैप्टर्स को फोकस करना है, बिकॉज अगर ये चैप्टर आपके क्लियर हो गए आपके लिए ज़िंदगी बहुत आसान हो जाएगी, मैथ्स बहुत आसान हो जाएगा। सबसे पहले परसेंटेज, ये बेस होता है quant का बेस परसेंटेज। अगर आपको परसेंटेज बहुत अच्छे से आता है तो कोई फॉर्मूला पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ती है, विदाउट एनी फॉर्मूला आप सवाल बना सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले परसेंटेज को आपको अच्छे से कंप्लीट करना है। टाइम लगता है, पाँच दिन लगता है, दस दिन लगता है, दे दो, बट इन चैप्टर को अच्छे से कंप्लीट करेंगे। इसके बाद बात करते हैं sir ratio and proportion. Ratio and proportion के चार सब टॉपिक होते हैं, खुद एक रेशियो होता है, second partnership, ages, mixtion, alligation. ये चार चैप्टर से चार क्वेश्चन आपको प्रीलिम्स में देखने को जरूर मिलते हैं, तो ये चैप्टर आपको बहुत अच्छे से कंप्लीट करना है। अगला चैप्टर बात करते हैं speed, time and distance and profit and loss. Profit and loss के एक से दो सवाल तो देखने को मिलते ही मिलते हैं, साथ में स्पीड, टाइम एंड डिस्टेंस में train and boat and stream, दो ऐसे चैप्टर होते हैं जहां से हंड्रेड परसेंट सवाल पूछा जाता है। And the last one is time and work. Time and work एक ऐसा चैप्टर है जहां पर टाइम एंड वर्क अगर आप कंप्लीट करते हैं, pipe and cistern automatic complete हो जाता है, दो चैप्टर आपके खत्म हो जाते हैं। तो अगर ये चैप्टर्स को आप पहले कंप्लीट करते हैं तो ये मान लेते हैं परसेंटेज से दो क्वेश्चन आ जाते हैं, रेशियो से तीन से चार क्वेश्चन हो जाते हैं, स्पीड टाइम एंड डिस्टेंस से दो क्वेश्चन हो गए, चार पाँच छः सात आठ नौ दस क्वेश्चन तक, है ना, आउट ऑफ टेन क्वेश्चन में दस क्वेश्चन तक यहाँ पर आपसे पूछे जा सकते हैं। हो सकता है कि सर रेशियो में सारे चैप्टर से क्वेश्चन ना पूछे जाए तो एट टू नाइन अर्थमेटिक के चैप्टर्स आपके, एट टू नाइन मार्क्स आपके जो है अर्थमेटिक में कंप्लीट हो जाते हैं आउट ऑफ टेन। अब सर इसका मतलब क्या बाकी चैप्टर्स को हम लोगों को छोड़ देना चाहिए? बिल्कुल ऐसा नहीं करना है। मेरा कहने का मतलब ये है कि पहले आप इन चैप्टर्स को बहुत अच्छे से कंप्लीट करेंगे, ये सारे चैप्टर्स कंप्लीट हो जाएंगे, उसके बाद जो बचे हुए अर्थमेटिक के चैप्टर होते हैं ना, केवल वो कॉन्सेप्ट वाइज बाकी रह जाते हैं, आपको उनका कॉन्सेप्ट पढ़ना है, थोड़ा सा प्रैक्टिस करना है, चीज़ें बनने लगेगी। तो पहले आप लोगों को इन सारे चैप्टर्स को कंप्लीट करना है। अगर रेशियो के सारे क्वेश्चन आ जाते हैं, परसेंटेज आ जाता है, speed, time and distance, profit and loss, time and work से ही सवाल आ जाते हैं, तो टेन आउट ऑफ टेन क्वेश्चन भी आप बना सकते हैं। बट एक दो सवाल डेफिनेटली वो simple interest, compound interest, average, permutation combination, probability से पूछ सकता है। इन चैप्टर से क्वेश्चन कम पूछे जाते हैं प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में, बट पूछे जा सकते हैं दोस्तों। तो आपको इनके बेसिक कॉन्सेप्ट को अच्छे से क्लियर कर लेना है। अच्छा, सेकंड चीज़ है कि हमने जो चैप्टर्स अभी सर यहाँ पर स्किप किए, क्या उसको बहुत बेसिक पढ़ के कंप्लीट कर दे? बिल्कुल ऐसा मत करना, क्योंकि क्या होता है ना दोस्त, कई बार सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट वो बेस्ट डीआई एग्जाम में पूछा जाता है। अब अगर डीआई आ गया और आपने उस चैप्टर को अच्छे से नहीं पढ़ा तो दिक्कत आ जाएगी, ठीक है। और प्रीलिम्स में तो हम लोग बहुत अच्छा स्कोर कर भी लेंगे, बट मेंस में आपकी प्रॉब्लम बढ़ जाएगी। आप लोग क्या करेंगे, इन चैप्टर्स को बहुत अच्छे से कंप्लीट करने के बाद जो रिमेनिंग चैप्टर्स है उसको कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो आपका इस तरीके से अर्थमेटिक स्ट्रांग होना स्टार्ट हो जाएगा। एक और सबसे बड़ी दिक्कत होती है अर्थमेटिक के साथ कि सर क्वेश्चन जो, अ, चैप्टर्स जो होते हैं ना वो एक दूसरे के साथ इंटरकनेक्टेड होते हैं। लाइक अगर आप रेशियो एंड प्रपोर्शन चैप्टर के क्वेश्चन लगा रहे हैं तो हो सकता है कि रेशियो में आपको परसेंटेज का यूज भी करना पड़े, परसेंटेज कॉन्सेप्ट भी लग जाए। आप प्रॉफिट एंड लॉस के सवाल बना रहे हैं तो मे बी पॉसिबिलिटी है कि प्रॉफिट एंड लॉस में आप लोगों का परसेंटेज और रेशियो का कॉन्सेप्ट यूज हो जाए। आपको ये सारे कॉन्सेप्ट को पूरी तरीके से कंप्लीट करना है, ठीक है। चलिए, तो हमारी सारी चीज़ों पे बात हो चुकी है कि किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है। सर एक लास्ट फाइनल कंक्लूजन क्या होना चाहिए किसी भी एग्जामिनेशन को या फिर हमारे सब्जेक्ट को स्ट्रॉन्ग करने का, तो सुनो बात को ध्यान से। सबसे पहले आपको कंप्लीट करना है आपकी कॉन्सेप्ट। कोई भी चैप्टर हो उसका कॉन्सेप्ट कंप्लीट करेंगे। कॉन्सेप्ट जैसे ही कंप्लीट हो जाता है उसके बाद आपको स्टार्ट कर देना है प्रैक्टिस। कॉन्सेप्ट कंप्लीट, उसके प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दिया। तो स्टार्ट करने के साथ अगर कोई सवाल आपको परेशान करता है, प्रॉब्लम होती है, तो उसको नोट्स में ऐड करके रिवाइज करना स्टार्ट करो। नेक्स्ट पार्ट जो होता है वो होता है आपका रिवीजन। कॉन्सेप्ट क्लियर, प्रैक्टिस किया, रिवीजन किया, अब आपको मॉक टेस्ट लगाना स्टार्ट कर देना। और मॉक टेस्ट में देखो स्टार्टिंग में आप गलतियां करेंगे, आपके नंबर कम होंगे, बिल्कुल डिमोटिवेट नहीं होना है। आप जब ये तीनों चैप्टर्स को कंप्लीट कर देंगे ना तो आपका स्कोर 10 से तो ज़्यादा ही हो जाएगा। आपने कुछ भी नहीं पढ़ा होगा, 10 प्लस आपका स्कोर आना स्टार्ट हो जाएगा। वहाँ से आपको एक मोटिवेशन मिलेगा कि नहीं मैं कर सकता हूँ। जब आपके नंबर आने लगेंगे, आप गलतियां करेंगे, अपनी गलतियों से सीखेंगे, तो आगे बढ़ते जाएंगे, आगे बढ़ते जाएंगे, आपके मार्क्स बढ़ते जाएंगे, कॉन्फिडेंस बढ़ता जाएगा, इंटरेस्ट आपका ऑटोमेटिक बनता जाएगा और वहाँ पर आपका जो स्कोर है वो 35 आउट ऑफ 30 प्लस जाने लगे। 35 आउट ऑफ 35 मार्क्स लाए जा सकते हैं प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में, बट आप जो है वो अपना टारगेट 30 लेकर चले। 35 आउट ऑफ 35 के बारे में अगर सोचते हैं, एग्जाम में क्वेश्चन नहीं बनता है, प्रेशर, पहले ऑलरेडी प्रेशर में रहते हैं और प्रेशर आता है, दूसरा क्वेश्चन भी नहीं बना, डबल प्रेशर, और जब प्रेशर आता है ना क्वेश्चन गलत होना स्टार्ट होते हैं। तो टारगेट हमेशा ऐसा सेट करो जिसमें आपको आसानी हो। अब जब 35 आउट ऑफ 30 क्वेश्चन का आप टारगेट लेकर चलते हैं तो आपके दिमाग में प्रेशर नहीं आएगा। एक क्वेश्चन छोड़ दिया, चलो कोई बात नहीं, मेरे को तो 5 क्वेश्चन छोड़ना है, सेकंड क्वेश्चन नहीं बना कोई दिक्कत नहीं है, फिर आगे क्वेश्चन बनने लगेंगे, एक फ्लो बन जाएगा, उसके बाद दिक्कतें खत्म हो जाएगी और लास्ट में अगर हमारे पास टाइम बचता है तो बचे हुए क्वेश्चन भी कंप्लीट हो जाते हैं। दोस्तों ये थी हमारी quant की एक कंप्लीट स्ट्रेटेजी। आपको इन सारी बातों का ध्यान रखना है, ठीक है, और अपनी तैयारी अभी से स्टार्ट कर देनी है। बिल्कुल वेट नहीं करना है कि नोटिफिकेशन आएगा गुरुजी तब पढ़ना स्टार्ट करेंगे, बिल्कुल ऐसा नहीं करना है। आज से इवन अभी से आप अपनी तैयारी स्टार्ट करेंगे और इन सारी बातों का ध्यान रखेंगे, कोई भी गलती हम लोग नहीं करेंगे। कोई भी स्टूडेंट अगर 1 साल, 2 साल, 3 साल तक भी सिलेक्शन नहीं ले पाता है, उसका रीजन केवल यही होता है, वो सेम मिस्टेक्स को बार-बार करता है। और आपको ये सारी चीज़ें अपनी तैयारी शुरू करने से पहले ही पता चल चुकी है, तो अब से जब आप तैयारी स्टार्ट करेंगे इन सारी बातों में ध्यान रखेंगे।
गेस, प्रॉक्सी, तुक्काबाजी कभी नहीं करेंगे। अगर आप ये चीज़ से दूर रहते हैं तो सिलेक्शन की आधी कदम आप बढ़ चुके हैं आगे, ठीक है। चलिए दोस्तों, तो आज के इस सेशन को हम लोग यहीं पर कंप्लीट करते हैं। इसी के साथ हम लोगों ने एक कंप्लीट फाउंडेशन बैच भी स्टार्ट किया है जो कि ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर से स्टार्ट हो चुका है। जितने भी स्टूडेंट 2023 के एग्जामिनेशन की तैयारी शुरू कर रहे हैं उन स्टूडेंट्स के लिए ये बैच बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होने वाला है, बिकॉज ये बैच जो है वो फेब के फर्स्ट वीक तक कंप्लीट भी हो जाएगा। मतलब आप लोग जो नेक्स्ट ईयर एग्जामिनेशन को टारगेट कर रहे हैं वो सारे एग्जामिनेशन की तैयारी आपकी फेब तक एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट कंप्लीट हो जाएगी। बस उसके बाद आपको बस प्रैक्टिस करना है, मॉक टेस्ट लगाना है, सिलेक्शन ले लेना है, ठीक है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का कंप्लीट स्ट्रेटजी। आप चाहे तो इस कंप्लीट स्ट्रेटजी का एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अपने पास रख सकते हैं, और ये गलतियां आप लोगों को बिल्कुल नहीं करनी है। जो आपका एम होना चाहिए, बिल्कुल नेगेटिव मार्किंग नहीं होना चाहिए, गेसिंग बिल्कुल नहीं होना चाहिए। स्ट्रेटजी में कैलकुलेशन, कॉन्सेप्ट, अप्रोच, ट्रिक्स आपको एकदम क्लियर होना चाहिए। ट्रिक्स हमेशा काम नहीं आती, जहां पर लगा सकते हैं केवल वहीं पर देखना है। स्कोरिंग टॉपिक ये रहे हमारे पास, अर्थमेटिक के स्कोरिंग टॉपिक ये रहे आपके पास, ठीक है। और जो मिस्टेक्स बाकी बच्चे करते हैं वो मिस्टेक्स हम लोगों को नहीं करनी है। और आप लोगों का एक सवाल अगर गलत होता है तो क्या नुकसान हो सकता है आपके सामने है। तो मिलते हैं दोस्तों बाकी नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए ध्यान रखेंगे अपना। Thank you so much, bye bye, take care.